हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोगों ने कक्षा ग्यारहवीं की बुक जिसका नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इसका जो सेकंड चैप्टर है, नाम क्या है, पृथ्वी की उत्पत्ति एवं विकास, इस चैप्टर को बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अब चैप्टर कंप्लीट होने के बाद आज की इस वीडियो में हम लोग NCERT Solutions पर बात करने वाले हैं। मतलब कि आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसमें जो एक्सरसाइजेस दी हुई हैं, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जो अति लघुत्तरी, लघुत्तरी और दीर्घोत्तरी प्रश्न दिए गए हैं, आज हम उनके मॉडल आंसर्स जो हैं वो डिस्कस करेंगे। तो आप लोग वीडियो के साथ बने रहिए। और आप लोग जो, आप लोगों को काम क्या करना है, हमारी जो हमेशा से स्ट्रेटजी रही है वो ये कि हम लोग जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करते हैं उसका आंसर मैं शुरुआत में नहीं बताता हूं। आप लोगों को करना क्या है, जैसे ही मैं यहां पर क्वेश्चन लेकर आया हूं, सपोज करिए ये वाला जो क्वेश्चन है, आप लोगों को इसका आंसर जो है वो मन में गेस करना है, तभी आप लोग अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से भांप पाएंगे। अदरवाइज ऐसा होगा कि आप लोग पढ़ते जाएंगे लेकिन एग्जाम टाइम में आप लोगों को दिक्कत हो जाएगी। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा गया है, पहला हम लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ना है, तो सबसे पहले आप खुद इसका आंसर जो है मन में सोचिए, लिखिए जो भी, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव डिस्क्रिप्टिव जो हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे तो मैं आप लोगों के लिए बोलता हूं कि आप लोग सबसे पहले उसका मॉडल आंसर जो है वो कॉपी पर लिखें, ठीक है। तो सबसे पहले इसका जो आंसर है आप लोगों को गैस करना है। पहला जो क्वेश्चन है क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या पृथ्वी की आयु को प्रदर्शित करती है। कुल मिलाकर हमें पृथ्वी की आयु जो है वो बतानी है कि पृथ्वी की आयु कितनी है। जब मैं चैप्टर आप लोगों को पढ़ा रहा था तब मैंने आप लोगों को बताया था कि ये जो डेटा है कि पृथ्वी की आयु कितनी है, तो पृथ्वी की जो आयु कितनी होने के बाद भी हम लोग हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल किस तरीके से बने, तो इनके भी ईयर्स हम लोगों ने जो है चैप्टर में मेंशन किए थे। फिर दूसरा जो ईयर की पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति लगभग लगभग कितने साल बाद हुई होगी, तो ये सारी बातें जो है हम लोगों ने आंकड़ों के माध्यम से पढ़ी थी। तो कम से कम चार डेटा आप लोगों को याद रखना ही रखना है जो बुक में दिया गया है। तो मैंने चैप्टर में बताया भी है कहां पर कि कौन सा डेटा याद रखना है। खैर, पहला जो क्वेश्चन है कि पृथ्वी की आयु कितनी है, तो पृथ्वी की जो आयु है वो है चार सौ साठ करोड़ वर्ष। तो चार सौ साठ करोड़ वर्ष जो है पहले जो है पृथ्वी की उत्पत्ति जो है हुई होगी, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। पृथ्वी की आयु बेसिकली हम लोग बात कर रहे हैं, आयु टोटल जो है वो चार सौ साठ करोड़ वर्ष है, और इस पर जीवन की उत्पत्ति जो है वो कितनी कब हुई होगी, ये भी मैंने आप लोगों को चैप्टर में जो है बताया था। तो हो सकता है नेक्स्ट वाली जो हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ें उसमें ये वाली चीजें आ जाएंगी। अब देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व वर्तमान वायुमंडल के निर्माण व संशोधन में सहायक नहीं है। मतलब वर्तमान वायुमंडल की अगर हम लोग बात करें तो कौन सा तत्व वायुमंडल के निर्माण और संशोधन से संबंधित नहीं है? सौर पवन, गैस उत्सर्जन, विभेदन और प्रकाश संश्लेषण। देखिए बात हो रही है वायुमंडल की, और विभेदन जो प्रक्रिया है ना वो वायुमंडल नहीं स्थलमंडल से संबंधित है। मैंने आप लोगों को बताया था स्थलमंडल में जो भारी तत्व पृथ्वी घूमती है, भारी तत्व बीच में आ जाते हैं, हल्के तत्व ऊपर आ जाते हैं। तो ये बेसिकली पृथ्वी की परतों और स्थलमंडल से संबंधित बातें हैं। इसके अलावा जो सौर पवन, गैस उत्सर्जन और प्रकाश संश्लेषण, ये तीनों जो ऑब्जेक्टिव हैं वो वायुमंडल की उत्पत्ति उत्पत्ति से संबंधित टॉपिक है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसका जो सही आंसर है वो है विभेदन। तीसरा जो क्वेश्चन है वो ये कि पृथ्वी पर जीवन निम्नलिखित में से लगभग कितने वर्षों पहले आरंभ हुआ था। तो पृथ्वी पर जीवन अगर हम लोग देखें तो मैंने आप लोगों को बताया था कि लगभग तीन अरब अस्सी करोड़ साल पहले पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति आरंभ हुई थी। तो इसमें जो तीन ऑब्जेक्टिव है, पहला ऑब्जेक्टिव एक अरब सैंतीस करोड़ वर्ष पहले, देखिए 460 करोड़ वर्ष पहले, 38 लाख वर्ष पहले और तीन अरब 80 करोड़ वर्ष पहले। तो जीवन की उत्पत्ति पूछी जा रही है तो तीन अरब 80 करोड़ वर्ष पहले जो थी वो जीवन की उत्पत्ति हुई थी। देखिए इसलिए मैं बोलता हूँ तीन चार जो मैंने डेटे डेटा बताया था, पृथ्वी की आयु, पृथ्वी की उत्पत्ति और जीवन की उत्पत्ति, स्थलमंडल जलमंडल का विकास, महासागर का विकास कितने साल पहले हुआ था, ये तीन चार आप डेटा याद रख लेंगे ना, क्योंकि लगभग लगभग जो डेटा आप याद रखेंगे उसमें यही तीनों जो है आप लोगों को डेटा उसमें दिए। जैसे चार सौ साठ हम लोगों ने अभी पढ़ा हुआ था कि पृथ्वी की आयु जो है आयु हम लोगों ने पढ़ी थी, जो दे, ये देखिए कि पृथ्वी की आयु को प्रदर्शित कौन सा डेटा करता है। तो ये डेटा आप लोगों को याद रहते हैं तो बाद में कंफ्यूजन भी होती है कि कौन सा हम लोगों ने याद याद रखा था। तो चारों डेटा जो हम लोगों ने पढ़े हैं वो बहुत अच्छे से, ताकि कंफ्यूज करने के लिए एक जैसे सिमिलर अगर ऑब्जेक्टिव आप लोगों को बना दिए गए हैं तो आप लोगों को जो है आंसर उसका सही पता चल जाए। ठीक है, अब जो है अति लघुत्तरीय प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है कि विभेदन की प्रक्रिया क्या होती है। विभेदन हम लोगों को समझाना है कि विभेदन क्या होता है। तो वही हल्के पदार्थों भारी पदार्थों का अलग होना मैंने आप लोगों को बता चुका हूं। देखिए पृथ्वी की उत्पत्ति के दौरान, उत्पत्ति के तुरंत बाद क्या हुआ कि अत्यधिक ताप के कारण पृथ्वी के कुछ भाग पिघल गए और तापमान की अधिकता के कारण हल्के और भारी तत्वों के मिश्रण वाले जो पदार्थ थे और घनत्व में अंतर के कारण उनमें अलगाव शुरू हो गया, वो अलग-अलग होने शुरू हो गए। इसी अलगाव से भारी पदार्थ जैसे लोहा पृथ्वी के केंद्र में चले गए और हल्के पदार्थ पृथ्वी की सतह पर ऊपरी भाग की तरफ आ गए। समय के साथ ये और ठंडे हो गए और ठोस पदार्थ में परिवर्तित हो गए और छोटे आकार के हो गए। हल्के और भारी घनत्व वाले पदार्थों के पृथक होने की इसी प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं विभेदन। क्या बोलते हैं? विभेदन। तो ये प्रक्रिया आप लोगों को याद रखनी है। स्थलमंडल के विकास के सम, से संबंधित ये बातें हैं। शुरुआत में पृथ्वी गर्म थी, घूम रही थी, ताप के पिघलने के कारण, घनत्व में डिफरेंस के कारण पदार्थ जो थे अलग-अलग घनत्व के जो थे अलग-अलग हो गए और जिनका भार जो था वो ज्यादा था वो सेंटर में केंद्र की तरफ आ गए और जिनका भार घनत्व जो था वो कम था वो ऊपरी सतह पर आ गए। तो इस तरीके से अलगाव हुआ, इसी को अलगाव को हम लोग बोलते हैं विभेदन। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
प्रारंभिक काल में पृथ्वी के धरातल का स्वरूप क्या था? देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है कि प्रारंभिक काल की मतलब कुछ समय पहले जब पृथ्वी की उत्पत्ति हुई होगी तो आखिर इसका धरातल था कैसा। तो हम लोगों ने जब पृथ्वी की उत्पत्ति उद्भव पढ़ा था तो मैंने आप लोगों को बताया था कि आरंभ में पृथ्वी तप्त चट्टानी मतलब गर्म चट्टानी पिंड थी, वीरान ग्रह था, जहां पर जीवन की संभावना, संभावना क्या, जीवन था ही नहीं बिल्कुल भी। तो प्रारंभ में पृथ्वी हमारी कैसी थी? गर्म थी, वीरान थी, ये हम लोगों को पता है। हाइड्रोजन और हीलियम गैसेज ही पृथ्वी पर हुआ करती थी। वायुमंडल की अगर मैं बात करूं तो पृथ्वी पर प्रारंभिक दौर में तापमान इतना अधिक था कि अपने निर्माण के अस्सी करोड़ वर्ष बाद ही यह क्या थी, पिघल चुकी। टेम्परेचर इतना ज्यादा था कि अस्सी करोड़ साल लग गए टेम्परेचर को पिघलने में, या टेम्परेचर जो थे वो कम होने। अपने निर्माण के अस्सी करोड़ वर्ष बाद ही यह पिघल चुकी थी। समझ रहे हैं ना आप। यह उस समय ठोस अवस्था में ना होकर तरल अवस्था में थी। शुरुआत में जो पृथ्वी थी वो लिक्विड स्टेट में थी, तरल अवस्था में थी, और इस पर वायुमंडल का जो घनत्व था वो काफी विरल था। वायुमंडल में केवल हाइड्रोजन और हीलियम गैसेज ही विद्यमान थी। इस तरह से आज की पृथ्वी और प्रारंभिक दौर की पृथ्वी में काफी भिन्नता थी। लेकिन प्रारंभिक दौर की पृथ्वी पर कुछ ऐसी घटनाएं और क्रियाएं अवश्य हुई होंगी जिनके कारण चट्टानी वीरान और गर्म जो पृथ्वी है वो ऐसे सुंदर ग्रह में परिवर्तित हो गई जहां बहुत सा पानी और जीवन के लिए अनुकूल वातावरण बन पाया। तो कितने अच्छे से हम लोगों ने प्रारंभ में चीजें जो थी वो हम लोगों ने देख ली कि प्रारंभ में पृथ्वी जो थी वो चट्टानी, गर्म और वीरान ग्रह थी। मतलब आरंभ में ही जो थी, लगभग शुरुआत में ही जो हुई कि पृथ्वी पर आरंभिक दौर में ही तापमान इतना अधिक था कि अपने निर्माण के अस्सी करोड़ वर्ष बाद ही ये क्या थी, पिघल चुकी थी। ठीक है, तो ये सारी बातें हम लोगों ने जो है चैप्टर में डिस्कस की हैं बहुत आसान से। देखिए यदि आप लोगों ने स्टोरी पढ़ी हुई है ना कि पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में आरंभिक सिद्धांत, बिग बैंग थ्योरी, ग्रहों का निर्माण, तारों का निर्माण किस तरीके से हुआ, अगर आप लोगों को स्टोरी याद है तो यहां पर जो चीजें लिखी हुई होती है ना आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ती। आप लोगों को स्टोरी याद है तो जो स्टोरी आप लोगों ने पढ़ी हुई है वो यहां पर लिख देंगे, एकदम सही होगी। ठीक है, क्योंकि वहां पर आप लोगों को दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, वहां पर चीजें आप लोगों ने सोच समझकर और समझी होंगी, समझ कर लिखी होंगी, तो वहां पर आप लोगों को रटने की आवश्यकता जो है वो बिल्कुल नहीं पड़ेगी। थर्ड जो क्वेश्चन है वो ये है कि वायुमंडल के वायु पृथ्वी के वायुमंडल को निर्मित करने वाली प्रारंभिक गैसें कौन सी थी। देखिए कुछ तो थोड़ा सा क्वेश्चन हम लोग यहीं पर डिस्कस कर चुके हैं कि कौन कौन सी गैसें पृथ्वी के वायुमंडल के लिए जो थी रिस्पॉन्सिबल थी। तो पृथ्वी के वायुमंडल को निर्मित करने वाली प्रारंभिक गैसें हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस थी, जो काफी क्या थी, गर्म थी। इन गैसों की उपलब्धता के कारण ही पृथ्वी तरल अवस्था में थी। वर्तमान समय में सूर्य भी हाइड्रोजन और हीलियम गैसों का ही क्या है, गोला है, जो कि काफी क्या है, गर्म है। तो जैसे सूर्य आज गर्म है ना, लगभग लगभग वैसे, और सूर्य का गर्म होने का कारण क्या है कि उसके अंदर आज भी हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस क्या है, मौजूद है। और संलयन, नाभिकीय संलयन आप लोगों ने पढ़ा होगा, नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया लगातार उसमें हो रही है। तो इस तरीके से हाइड्रोजन, चूंकि पृथ्वी भी गर्म थी तो ऑब्वियसली वहां पर भी हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस तो रही ही होंगी, वो तो आप समझ ही सकते हैं। तो वर्तमान समय में सूर्य भी हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस का गोला है जो कि काफी गर्म है। उसी तरीके से पृथ्वी भी प्रारंभिक दौर में काफी गर्म थी। प्रारंभिक वायुमंडल जिसमें हाइड्रोजन वो हीलियम की अधिकता थी, सौर पवन के कारण पृथ्वी से दूर हो गए। मैंने आप लोगों को बताया था सौर पवन के कारण ही पृथ्वी का जो आरंभिक वायुमंडल था वो आरंभिक वायुमंडल पृथ्वी से दूर हो गया। अर्थात ऐसा केवल पृथ्वी पर ही नहीं बल्कि सभी पार्थिव ग्रह पर हुआ। मतलब पृथ्वी जैसे जितने भी ग्रह थे, पृथ्वी जैसे जितने भी ग्रह होते हैं उनसे उसे हम लोग बोलते हैं पार्थिव ग्रह, इन पर जो थी वही प्रोसेस हुई जो पृथ्वी पे हुई। अर्थात सौर पवनों के प्रभाव के कारण सभी पार्थिव ग्रहों से आदिकालिक वायुमंडल, मतलब वो वायुमंडल जिसमें हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस की प्रधानता थी, वो वायुमंडल दूर हो गया और पृथ्वी से दूर धकेल दिया गया या समाप्त होने लगा। यह वायुमंडल के विकास की पहली अवस्था थी और पहली अवस्था ही हम लोगों को डिस्कस करनी थी और पहली अवस्था में कौन-कौन सी गैसेस थी वो पूछी गई थी। अब देखिए, वैसे तो मैंने यहाँ पर जो आंसर आप लोगों को बताया है ये पूरा डिस्क्रिप्टिव आंसर बताया है, ये तीस शब्दों में तो नहीं है, ये बहुत बड़ा है। ये मैंने इसलिए लिख दिया है ताकि आप लोगों को बातें क्लियर हो जाएं जो हम लोगों ने चैप्टर में पढ़ी हुई हैं। कई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो क्लास अटेंड नहीं करते हैं, सिर्फ NCERT Solutions ही देखने आते हैं। तो मेरा जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि क्वेश्चन के माध्यम से भी आप लोगों की तैयारी हो जाए, कि अगर आप लोग क्वेश्चन ही कर लें तो उसमें इतने कॉन्सेप्ट्स आप लोगों के आ जाते हैं कि आप लोगों को चैप्टर जो है वो बहुत ही ज़्यादा आसान नज़र आने लगता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वाला जो क्वेश्चन है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप लोगों को डेढ़ सौ शब्दों में बताना है, बिग बैंग थ्योरी या बिग बैंग सिद्धांत का विस्तार। तो मोस्ट आईएमपी जो थ्योरी है, हम लोगों ने ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित आरंभिक सिद्धांत देखे थे और हम लोगों ने आधुनिक सिद्धांत जो कि बिग बैंग सिद्धांत इसके बारे में पढ़ा था। तो आइए इसका जो मॉडल आंसर है जिसे हम लोग हम लोगों को डेढ़ सौ शब्दों में देना है, क्या लिखना है हम लोगों को, आइए समझ लेते हैं। आधुनिक समय में ब्रह्मांड की उत्पत्ति संबंधी सर्वमान्य सिद्धांत, सर्वमान्य मतलब सभी लोग आज इस सिद्धांत को मानते हैं, ये बिग बैंग सिद्धांत है। इसे विस्तारित ब्रह्मांड परिकल्पना, एक्सपेंडेड यूनिवर्स थ्योरी भी हम लोग बोलते हैं, विस्तारित ब्रह्मांड परिकल्पना भी बोलते हैं। 1920 में एडविन हबल ने प्रमाण दिए, ठीक है, प्रमाण दिए कि ब्रह्मांड का विस्तार लगातार हो रहा है। बिग बैंग सिद्धांत के अनुसार ब्रह्मांड का विस्तार निम्न अवस्थाओं में हुआ है। अगर हम फेजेस की बात करें कि ब्रह्मांड का विस्तार कितने फेजेस में हुआ, तो उन फेजेस को ही हम लोगों को यहां पर लिख देना है। आरंभ में वे सभी पदार्थ जिनसे ब्रह्मांड बना था अति छोटे गोलक, गोलक मतलब सिंगल परमाणु के रूप में मौजूद थे, इसीलिए सिंगल परमाणु के रूप में मौजूद थे, इसलिए इसको सिंगुलैरिटी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सिंगुलैरिटी। जब हम लोग चैप्टर पढ़ रहे थे तो उसमें डायग्राम जो था मैंने आप लोगों को बनाया था, एक ट्रायंगुलर शेप का डायग्राम था, आप लोगों को याद आ रहा होगा। और आप, आप लोगों को अगर एग्जाम में लिखने के लिए आ जाता है ये क्वेश्चन तो आप लोगों को डायग्राम अवश्य बनाना है। सारे जो भूगोल के आंसर्स जो हैं जिसमें डायग्राम है, अगर आप लोग बनाते हैं तो आपका जो आंसर है वो बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाता है। बिना डायग्राम के आप लोगों को ज़्यादा अच्छे नंबर नहीं मिलेंगे। खैर, मैंने आप लोगों को बताया कि सबसे पहले जो था एक एकाकी परमाणु था जिसके अंदर अत्यधिक ताप था, इसका आयतन बहुत ज़्यादा कम था, जिसमें जिसका जो घनत्व था बहुत ज़्यादा था। इसमें क्या हुआ, तेजी से क्या हुआ, इसमें विस्फोट हुआ। तो जो आकाशगंगाएं आपस में एक दूसरे के पास नजर आ रही हैं, ये देखिए आकाशगंगाएं, वो क्या हो गई, आकाशगंगाएं एक दूसरे से क्या हो गई, दूर हो गई। और बाद के फेज में ये आकाशगंगाएं जो थी वो और ज़्यादा दूर जो थी वो हो गई। तो आप लोग देख सकते हैं कि आकाशगंगाओं का ये जो विस्तार हो रहा है इसी को हम लोग बोलते हैं कि ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है, और इसीलिए इसको विस्तारित ब्रह्मांड परिकल्पना भी बोला जाता है। तो समझ लेते हैं, आरंभ में वे सभी पदार्थ जिनसे वायुमंडल या सॉरी ब्रह्मांड बना है अति छोटे गोलक के रूप में एक ही स्थान पर स्थित थे, जिसका आयतन जो था वो अत्यधिक सूक्ष्म था और तापमान और घनत्व जो थे वो अनंत थे। मतलब इसके अंदर जो टेम्परेचर था वो बहुत ज़्यादा था जिसे हम नाप भी नहीं सकते, इसलिए उसे अनंत बोला जा रहा है। बिग बैंग <coughs> बिग बैंग की प्रक्रिया में इस अति छोटे गोलक में भीषण विस्फोट हुआ, जैसे कि किसी पटाखे में होता है। आज हम रस्सी बम फोड़ते हैं तो कैसा विस्फोट होता है, वो एक छोटा एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं। तो बिग बैंग की प्रक्रिया में इस अति छोटे गोलक में भीषण विस्फोट हुआ। इस प्रकार की विस्फोट प्रक्रिया के बृहत, इस प्रकार की विस्फोटक प्रक्रिया से क्या हुआ, बृहत विस्तार हुआ। वैज्ञानिकों का विश्वास है कि बिग बैंग की घटना आज से कितने समय पहले हुई होगी, तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले हुई होगी। ब्रह्मांड का विस्तार आज भी जारी है, क्योंकि भैया यूनिवर्स लगातार जो है फैल रहा है। मतलब वो विस्फोट इतना खतरनाक था कि उस, उसकी वजह से ब्रह्मांड का विस्तार आज भी लगातार हो रहा है। विस्तार के कारण कुछ ऊर्जा पदार्थ में क्या हो गई, परिवर्तित हो गई। बिग बैंग से तीन लाख वर्षों के दौरान तापमान कितना कम हुआ, लगभग 4500 डिग्री केल्विन। ये केल्विन आप लोगों को याद रखना है, सेल्सियस में नहीं है ये। तापमान जो था लगभग 4500 डिग्री केल्विन कम हो गया और परमाणवीय पदार्थों का निर्माण हुआ। ब्रह्मांड क्या था, पहले पारदर्शी नहीं था। भाई विस्फोट होगा तो पहले धूल कण या बादल जो है वो निकलेंगे, जिसकी वजह से ब्रह्मांड, हाँ हम लोग जो है चीजें देख ही नहीं पाएंगे। मतलब जो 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 पारदर्शी चीजें हैं वो या धूल कण जब बादल हट जाएंगे तभी तो हम लोगों को चीजें जो है वो दिख पाएंगी, ट्रांसपेरेंट हो पाएंगी। तो ब्रह्मांड पारदर्शी हो गया। ब्रह्मांड के विस्तार का अर्थ है आकाशगंगाओं के बीच की दूरी का विस्तार होना। हॉयल ने इसका विकल्प स्थिर अवस्था संकल्पना के नाम से प्रस्तुत किया। हालांकि इसमें हम लोग को हॉयल के नाम के जिक्र करने की जरूरत नहीं है, लेकिन एग्जामिनर का आप लोगों को बताना है कि भैया मैं पढ़ के आया हूं, तो आप लोग हॉयल का नाम लिख सकते हैं। हॉयल ने बताया था कि भाई ब्रह्मांड का जो स्वरूप या आकाशगंगाओं का जो स्वरूप आज हमें दिखाई दे रहा है वैसा ही स्वरूप बहुत पहले भी था, लेकिन हबल बोल रहे हैं कि भैया ब्रह्मांड लगातार विस्तार हो रहा है, उसके पक्ष में उन्होंने प्रूफ भी दिए। अधिकतर जो वैज्ञानिक है वो इसी बात को मानते हैं कि आज भी ब्रह्मांड का लगातार जो है वो विस्तार हो रहा है। ठीक है, तो हबल टेलीस्कोप के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था और होमवर्क भी दिया था, उस समय आप लोगों को याद आ रहा होगा, तो उस होमवर्क को आप लोगों को लिखना है। ठीक है, खैर सेकंड जो क्वेश्चन है वो ये कि पृथ्वी के विकास संबंधी अवस्थाओं को बताते हुए हर अवस्था चरण को संक्षेप में बताएं। हम लोगों ने पृथ्वी के विकास, उत्पत्ति, उद्भव सबके बारे में पढ़ा हुआ है, तो हर एक चरण, चरण के बारे में हम लोगों को ब्रीफ में जो है इंट्रोडक्शन जो है वो देना है। तो पृथ्वी का विकास विभिन्न अवस्थाओं में हुआ। पृथ्वी का निर्माण 460 करोड़ वर्ष पहले हुआ था। तो पृथ्वी का जो निर्माण हुआ था वो हुआ था लगभग 460 करोड़ वर्ष पहले।
उस वक्त पृथ्वी तरल अवस्था में थी क्योंकि इस पर हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस की अधिकता थी। उस समय पृथ्वी जो थी वो लिक्विड स्टेट में थी क्योंकि हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस की वजह से तापमान बहुत अधिक हो जाता है, इसलिए जो है चीज़ें ऑब्वियसली पिघल ही जाएंगी। तो पृथ्वी पर हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस की अधिकता थी जो कि काफ़ी गर्म होती है। बाद में अत्यधिक ताप के कारण पृथ्वी आंशिक रूप से द्रव अवस्था में रह गई और ताप की अधिकता के कारण ही हल्के और भारी घनत्व के मिश्रण वाले पदार्थ घनत्व में अंतर होने के कारण अलग अलग हो गए, जिसे हम लोगों ने विभेदन की प्रक्रिया द्वारा बहुत अच्छे से समझ लिया है। भाई ताप बहुत ज्यादा होगा तो लिक्विड स्टेट में होगी, घूम रही है, हल, हल्के पदार्थ ऊपर आ जाएंगे, भारी पदार्थ नीचे आ जाएंगे। इसी अलगाव से भारी पदार्थ जैसे लोहा पृथ्वी के केंद्र में चले गए और हल्के पदार्थ पृथ्वी की सतह यानी ऊपरी भाग की तरफ आ गए। समय के साथ ये और ठंडे हुए और ठोस रूप में परिवर्तित हो गए। मतलब जो ऊपरी जो सतह है जिसमें हल्के पदार्थ ऊपर आ रहे हैं, समय के साथ ये ठंडे हो गए और ठोस रूप में क्या हो गए, परिवर्तित हो गए। ठीक है, आकार सॉरी ठोस रूप में परिवर्तित हो गए और छोटे आकार के हो गए। अंततोगत्वा ये पृथ्वी की भूपर्पटी के रूप में विकसित हो गए। भाई ठोस हो जाएंगे तो पृथ्वी की सतह तो बनाएंगे ही, इसलिए क्या बन गए, वो भूपर्पटी बन गए। वर्तमान वायुमंडल के विकास की तीन अवस्थाएं हैं। प्रारंभिक वायुमंडल जिसमें हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस की अधिकता थी, सौर पवन के कारण ही पृथ्वी से ये दूर हो गया और पृथ्वी के ठंडा होने और विभेदन के कारण ही इसके अंदरूनी भाग से बहुत सी गैसें और जलवाष्प जो थे वो बाहर निकले। देखिए हम लोगों को क्या पढ़ना है, हम लोगों को क्वेश्चन पूछा गया था कि पृथ्वी के विकास संबंधी अवस्थाओं के बारे में बताना है और प्रत्येक अवस्था और चरण को हम लोगों को समझाना है। तो हम लोगों ने यहाँ पर वायुमंडल जो है वो समझ रहे हैं। तो आज से इसी के आ, इसी से आज के वायुमंडल का उद्भव हुआ। आरंभ में वायुमंडल में जलवाष्प, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और अमोनिया अधिक मात्रा में थे और स्वतंत्र ऑक्सीजन मतलब जो ऑक्सीजन आज हम लेते हैं वो बहुत कम थी। और ये ऑक्सीजन बढ़ी कैसे है? ये ऑक्सीजन बढ़ी है किसकी वजह से? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया की वजह से। ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी पर जीवन लगभग कितने समय पहले आया? 380 करोड़ वर्ष पहले आरंभ हुआ और सबसे पहले किसमें आया था? तो वो एक कोशीय जीवाणु में आया था। से आज के मनुष्य तक के जीवन का विकास भूवैज्ञानिक काल मापक्रम से हम लोग बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो हम लोगों ने वायुमंडल भी देख लिया, हम लोगों ने स्थल मंडल भी देख लिया, हम लोगों ने जल मंडल भी देख लिया। देखिए आप लोग समझ रहे हैं ना सब, ये जो हम लोग विभेदन की प्रक्रिया समझ रहे थे जिसमें भूपर्पटी बन रही थी, मतलब हम लोगों ने स्थल मंडल देख लिया, हम लोगों ने वायुमंडल भी देख लिया जिसमें हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस थी, और हम लोगों ने जलमंडल भी देख लिया क्योंकि हम लोगों ने देखा कि 380 करोड़ साल पहले जीवन किस तरीके से जो है विकसित हुआ या जीवन का विकास किस तरीके से हुआ। मैंने आप लोगों को यह भी बताया था जब हम लोग चैप्टर डिस्कस कर रहे थे कि भैया वैज्ञानिक जो है वो जीवन की उत्पत्ति एक केमिकल रिएक्शन जैसी मानते हैं जिसमें कार्बन अणु के रूप में हम लोगों का संघनन हुआ और हम लोग एक जैसी जो थी चीजें या रेप्लिका जिसको हम लोग बोलते हैं क्रिएट करने में सक्षम थे, और इस तरीके से जीवन की उत्पत्ति हुई और निर्जीव में एक तरीके से जीवन आ गया। तो ये हम लोगों ने दीर्घोत्तरीय प्रश्नों को बहुत अच्छे से समझ लिया है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्नों को हम लोगों ने जो एनसीईआरटी आप लोगों के टेक्स्ट बुक में दी हुई है, एक्सरसाइजेज जो भी दी हुई हैं, सारे क्वेश्चंस के जो मॉडल आंसर हैं हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किए हैं। अगर आप लोगों को बहुत अच्छे से इन क्वेश्चंस को समझना है तो सबसे पहले जो है आप लोग वो जो लॉन्ग वीडियोस हैं हम लोगों ने बनाई हुई हैं चैप्टर से संबंधित, वो भी आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड में मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों के लिए क्लासेस लेकर आता है। हम लोग वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी आप लोगों के लिए चला रहे हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप इस तरीके से देख सकते हैं। ऐसा ही इंटरफेस आप लोगों को दिखाई देगा जब आप गूगल पर टाइप करेंगे। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, बस इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए ताकि आप लोगों को जो है मैग्नेट ब्रेन्स की भी अपडेट मिल सके और आपके दोस्तों को भी मिल सके। तो आज की इस वीडियो को आप लोगों को लाइक ज़रूर करना है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.